नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, ये chmatkari upay आंखों की रोशनी तो बढ़ाता ही है, लेकिन चश्मा भी उतरवा सकता है। यदि आपको चाहिए आंखें बाज से भी तेज, तो देर किस बात की, अपनाइए इस उपाय को। जी हाँ, आंखें हमारे शरीर का एक अहम हिस्सा हैं। आंखों के बिना हम किसी भी कार्य को नहीं कर सकते। आंखों के माध्यम से हम इस दुनिया को देख सकते हैं, अलग-अलग प्रकार के रंगों को पहचान सकते हैं। इसीलिए आंखों का खास ख्याल रखना बहुत ही ज़रूरी होता है। आजकल की भागदौड़ भरी जीवन शैली के चलते हम अपने शरीर का ख्याल नहीं रख पाते हैं, जिससे हमारा शरीर अनेक समस्याओं से घिर जाता है। आजकल लोग अधिक देर तक कंप्यूटर इत्यादि में काम करते रहते हैं या घंटों टीवी के सामने बैठे रहते हैं, जिससे लोगों की आंखों पर बुरा प्रभाव पड़ता है और आंखों की रोशनी कम होने लगती है, जिससे अनेक लोगों की आंखों में कम उम्र में ही चश्मा लग जाता है। आंखों की अनेक परेशानियों को दूर करने और आंखों की रोशनी बढ़ाने के लिए आंखों का व्यायाम करना बहुत ज़रूरी है। आंखों के लिए अनेक प्रकार के व्यायाम होते हैं, जिनकी मदद से हम अपनी आंखों की रोशनी को तो बढ़ा ही सकते हैं, साथ ही अपनी आंखों को अनेक रोगों से भी दूर रख सकते हैं। यदि आप भी चाहते हैं कि आपकी आंखें भी स्वस्थ तथा खूबसूरत बनी रहें तो नियमित रूप से योग और व्यायाम करें। लेकिन हम आपको एक ऐसा उपाय बताने जा रहे हैं जो आंखों की रोशनी तो बढ़ाता ही है, लेकिन चश्मा भी उतरवा सकता है। इस उपाय को करने वाले सात दिन में इसका फायदा महसूस कर लेंगे। आइए नोट कीजिए आवश्यक सामग्री। इसके लिए आपको क्या-क्या चाहिए होगी। एलोवेरा का जूस चाहिए होगा दो छोटे चम्मच, शहद दो छोटा चम्मच, अखरोट छोटे-छोटे टुकड़े किए हुए दो चम्मच। अब बनाने की विधि और सेवन करने का तरीका जान लीजिए। इस जूस को बनाने के लिए आप यह सारी चीज़ें मिक्सर में डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और इसमें एक गिलास पानी और डाल करके अच्छी तरह फेंट लीजिए और बस आपका हेल्थ ड्रिंक तैयार हो जाएगा। इस प्रकार से इस जूस को आप खाना खाने के लगभग आधे घंटे पहले पी लिया कीजिए और अगर हो सके तो दिन में दो या तीन बार इसको पीने से बहुत जल्दी आपको आराम मिलेगा। आंखों की रोशनी बढ़ाने के लिए आप इस जूस का सेवन नियमित रूप से चार से छः सप्ताह तक कर लीजिए। शहद, नींबू का रस, अखरोट और एलोवेरा का मिश्रण आपको आंव ऑप्टिक नर्व को काफ़ी हद तक पोषण देता है, जिससे आंखें हमेशा स्वस्थ रहती हैं, इनकी होने वाली परेशानियां दूर हो जाती हैं और यह बिल्कुल प्राकृतिक जूस है, इससे किसी भी तरह का आपको साइड इफेक्ट नहीं होगा। तो इस तरह से आप इसका उपयोग कर सकते हैं। इसका लाभ आप सात दिन में महसूस करने लगेंगे। जी हाँ दोस्तों, आंखों की रोशनी के लिए ये बेहद ही खास जानकारी थी। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।